तो फ्रेंड्स अब शाम का टाइम हो गया है और मैंने पैंटिंग कर ली है आज जितना मुझे करना था क्यूकि अब मुझे घर का काम करना है तो मैं दिखा रही हैं मैंने कितना वर्द किया है यह देखिए मैं बस इतना ही वर्ड कर पाई हूँ और अब चलते हैं किचन में किचन का काम शुरू करते हैं नमश्कर दोस्तों मैं शान्ती सिंग आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ शान्ती सिंग यूट्यूब चैनल में और अब शाम हो चुकी है और अब मैं ड्राइंग का काम बंद करती हूँ प्यूकि कीचन का काम करना है और ब्रेस को मैं अच्छे से पानी से साफ कर देती हूँ और फिर सूती कपड़े से पोच के रख देती हूँ चलते हैं कीचन में कीचन में जाने से पहले बेटी का टीफीन और वाटर बोटर में निकाल लेती हूँ मैंने उसे कहा था निकाल दो लेकिन बच्चे हैं ठक जाते हैं गर्मी भी बहुत जादा हो रही है तो खाना खाते हैं और रेस्ट करने लगते हैं तो अब मैं निकाल के भी ले आई हूँ और इसमे इसमें फोड़ा कहाना बचा हुआ था तो इसको मैं हटा देती हूँ थो कर गर्मी हो रही है तो उसने खाया भी नहीं है और इससे पहले में बर्तन धुला हुँ कि मैं टब के पहले वाली बर्तन इस्टैंद में लगा देती हूँ उसके बात मैं ये बरतन धूल के उसमें रख देती हूँ आप देख रहे होंगे कि मैं कब भी ले आई हूँ ड्राइंग वाला क्योंकि मैं उसको भी अच्छे से साफ करके रख देती हूँ बीच बीच में कुछ आपको हॉर्ण जैसा साउंड आता होगा गाड़ियों का चुकि मेरी घर के पास में रोड है ना तो उस पे गाड़ियां चलती है तो उसकी आवाज आ जाती है तो प्लीज मुझे माफ कर दीजेगा और अब मैं अब बर्तन दूल के लगा देती हूँ अच्छे से और मुझे साफ सफाई बहुत ज़्यादा पसंद है सुबह मैं खाना बनाने के बाद गैस नहीं साफ कर पाई थी तो मैं इस वक साफ करते रही हूँ जिससे कि यह जो गैस चूला है बहुत अच्छे से चमकने लगेगा और आप देख रहे होंगे कि मेरा किचन कितना चमक रहा है क्योंकि मैं अच्छे से सफाई करती रहती हूँ और अब किचन का काम हो चुका है अब जारू लगा लेते हैं घर में तो साम की जो साफ सफाई है वो हो जाएगी और घर भी देखने में बहुत अच्छा लगेगा उसके बाद फिर से किचन में जाएंगे नाश्टे की तयारी करेंगे और तो आज तो नाश्टे में मुझे मैंगो शेक बनाना है क्योंकि आम का सीजन चल ला है तो फिर आज कल तो मेंगो शेक जरूर बनता है तो शाम को मेंगो शेक बनाने की तयारी चल लगी है आम को मैं छेल रही हूँ उसके बाद मैं मेंगो शेक बनाऊंगी लेकिन उसका वीडियो मैं नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि बाद में हारे घर में गेस्ट आ जाते हैं तो फिर मैं नहीं दिखा पाई हूँ और चुकि इसमें वाइस ओवर में बाद में करती हूँ तो इसलिए बाद में वाइस ओवर कर रही हूँ तो मैं बता रही हूँ क्योंकि इसके बाद मैं वीडियो नहीं बना पाई थी और आप सोच रहे होंगे मैं जल्दी जल्दी वीडियो को नहीं डालती हूँ सुरी दोस्तों मुझे माफ कर दीजीगा क्योंकि मैं जल्दी जल्दी बना नहीं पाती हूँ और सुबह से व्लाउग को नहीं बनाती हूँ क्योंकि सुबह का जो शुडियोले काफी ज्यादा बेजी रहता है इसलिए नहीं कर पाते हैं लास्ट में फिर मैंने कहना चाहूंगी कि मुझे माफ कर दीजिएगा गल्दी की